पुलिस के कड़े पहरे के बीच दिल्ली में शादी करने वाले गैंक्स्टर काला जठेरी और हिस्ट्री शीचा रही अनुराधा अब पती-पत्नी बन चुके हैं हालकि इन दोनों की शादी साल 2020 में ही हो चुकी थी लेकिन इसे सीक्रेट रखा गया था इस शादी का जिक्र हर्याना पुलिस के पास मौझूद लेडी डॉन अनुराधा के डोजियर में भी है 12 मार्च को होई शादी के बाद अगले दिन अनुराधा को अपने पती के साथ घ्रे परवेश के लिए सोनीपत के जठेडी गाउं जाना था लेकिन कोट ने काला जठेडी को दी गई दो घंटे की कस्टडी परोल रद कर दी ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर अनुराधा सिंग अब कहा है क्या वो अकेली ही ससुराल पहुँच चुकी है कोट ने 13 मार्च के लिए काला जठेडी को दो घंटे की कस्टडी परोल दी थी हाला कि हर्याना पोलिस ने कोट में कहा कि मनोहर लाल के सीम पर्च से स्तीफा देने और किसान आंदोलन के चलते उसके सामने लौ एन ओर्डर की समस्या है पोलिस ने कहा कि ऐसे हालात में वो काला जठेडी को सुरक्षा मोहिया नहीं करा सकती हर्याना पुलिस की दलीले सुनने के बाद कोट ने काला जठेडी की कस्टडी परोल रत कर दी काला जठेडी जहां इस वक्तिहार जेल में बंद है वैं अनुराधा दिल्ली की द्वारका में ही है अनुराधा ने कहा कि वो तब तक जठेडी गाओं में अपनी ससुराल नहीं जाएगी जब तक उसके पती के साथ उसका घ्री परवेश नहीं होता है अनुराधा ने ये भी कहा कि काला जठेडी को घ्रे परवेश के लिए पैरोल की मांग को लेकर हाई कोट का दर्वाजा खटखटाएगी आपको बता दे कि कम्प्यूटर साइंस में ग्रेजवेट और एमबी की डिग्री हासल कर चुकी अनुराधा फिलहाल एललबी की पढ़ाई कर रही है ये जानकारी खुद अनुराधा के वकील एपी सिंग ने मीडिया को दी थी एललबी करने के पीछे अनुराधा का मकसद है कि आगे चलकर वो अपने पती काला जठेडी के केस को खुद ही सभाले अनुराधा खुद भी ये बात कई बार बोल चुकी है कि वो अपने पती को कानूनी तोर पर सपोर्ट करेगी बता दें कि काला जठेडी और अनुराधा की शादी के लिए दिल्ली पुलिस ने स्पेशल सेल, क्राइम ब्रांच और स्वार्ट कमांडो की एक पूरी टीम को उतारा था दिल्ली के द्वारका सेक्टर 3 में बने संतोष गार्डन बैंक्विट हॉल में शादी के दिन महमानों से ज़्यादा पुलिस के जवान थे एक-एक महमान का लिस्ट में नाम देखकर पूरी चेकिंग के बाद ही अंदर जाने दिया गया था पुलिस को आश्रंका थी कि हाई प्रोफाइल मामलों में नाम होने की वज़े से शादी की भीड का फायदा काला जठेडी के दुश्मन गैंग उठा सकते हैं ऐसे में पुलिस ने कोई रिस्क नहीं लिया और शादी के लिए बैंक्विट हॉल को एक किले में तबदील कर दिया यहां तक की बैंक्विट हॉल के स्टाफ को भी विशेश आईडी कार्ट दिये गए थे एस दोरान करीब चार राज्यों की पुलिस अलर्ट पर रही और छे घंटे के भीतर विवाह की रस्मे पूरी कराकर पुलिस काला जठेडी को विवाह स्तल से सीधा तिहार जेल ले गई टाइमस्तान भारत डिजिटल की रिपोर्ट